नमस्कार, आज तक के न्यूज़ पोर्टल पर अभी ये खबर प्रकाशित हुई है कि बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए अच्छी खबर, स्कूल 20 मई से शुरू करेंगे ऑनलाइन क्लासेस। राज्य में आंशिक लॉकडाउन 24 मई तक बढ़ा दिया गया है, लेकिन छात्रों की पढ़ाई के नुकसान को देखते हुए ऑनलाइन क्लासेस पर लगी रोक 20 मई से हटा दी जाएगी। हालाँकि अभी भी ऑफलाइन क्लासेस आयोजित करने की अनुमति नहीं दी गई है, लेकिन बोर्ड परीक्षार्थी ऑनलाइन क्लासेस से अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। सोलह मई की चार बज के बाईस मिनट की अपडेट है। यूपी दसवीं बारहवीं के छात्रों के लिए अच्छी खबर है। लॉकडाउन के चलते शैक्षणिक संस्थान 20 मई तक बंद किए गए थे, जिसके चलते परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों की तैयारी रुक गई थी। अब प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों की बैठक के बाद फैसला किया है कि स्कूल और कॉलेज 20 मई के बाद से ऑनलाइन क्लासेस ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर सकते हैं। ऐसे में बोर्ड परीक्षार्थी अपनी एग्जाम की तैयारी को अंतिम रूप दे सकेंगे। राज्य में आंशिक लॉकडाउन 24 मई तक बढ़ा दिया गया है, लेकिन छात्रों को हो रहे पढ़ाई के नुकसान को देखते हुए ऑनलाइन क्लासेस पर लगी रोक 20 मई से हटा दी जाएगी। हालाँकि अभी भी ऑफलाइन क्लासेस आयोजित करने की अनुमति नहीं दी गई है, मगर बोर्ड परीक्षार्थी ऑनलाइन क्लासेस में अपने डाउट्स क्लियर कर सकेंगे। बता दें कि छप्पन लाख उम्मीदवारों को इस वर्ष यूपी बोर्ड परीक्षा में शामिल होना है। यूपी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की वर्चुअल बैठक में यह फैसला लिया गया है। हालाँकि बोर्ड एग्जाम्स की डेट्स पर अभी कोई फैसला नहीं किया गया है। एग्जाम की डेट्स पर 20 मई के बाद कोई फैसला लिया जा सकता है। शिक्षा मंत्री दिनेश शर्मा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ कोरोना की स्थिति पर विचार करने के बाद बोर्ड परीक्षाओं की डेट्स पर कोई फैसला लेंगे। छात्रों को समय पर इसकी जानकारी भी कर दी जाएगी हमारे चैनल पर। देखिए, एक मैं आपको एक और बात सुनाऊँ, मैं अंदर की मुझे खबर मिली है, मैंने एक जगह आर्टिकल ये पढ़ा हुआ था किसी का, बोर्ड से ही आपके संबंधित हैं। उन्होंने ये कहा था कि मान लीजिए अगर ये बोर्ड परीक्षाओं के लिए सरकार अगर आपका एग्ज़ाम करवा भी रही है, खास करके टेंथ की बात तो है, ट्वेल्थ का तो मान लीजिए ऐसे प्रमोट करना थोड़ा मुश्किल है, तो अगर टेंथ की एग्ज़ाम्स गवर्नमेंट करवा रही है लेकिन उसके बाद मूल्यांकन भी उनका होगा, तो इवैल्यूएशन में अब उसके लिए भी टीचर जल्दी मिलेंगे नहीं है ना, स्वेच्छा से एक तो टीचर्स उसमें जाते नहीं हैं और टीचर्स उसमें जाना इस बार तो एकदम नहीं चाहेंगे, तो मूल्यांकन भी मतलब बहुत ज़्यादा समय लेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा टीचर्स मूल्यांकन के लिए जा नहीं पाएंगे और फिर देरी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो मुझे लग रहा है कि दसवीं में ये भी मैंने एक जगह न्यूज़ आर्टिकल में ये चीज़ें पढ़ी थी, तो उसका ये भी कारण है मूल्यांकन में समस्या होगी, तो इसके चलते प्रमोट होने का सोच सकती है यूपी गवर्नमेंट। मैं आपको एक और आर्टिकल दिखा रहा हूँ अभी, ये देखिए दैनिक जागरण के ये न्यूज़ पोर्टल पर है कि मूल्यांकन में भी होगी चुनौती। माध्यमिक शिक्षक संघ पांडे गुट के युवा प्रकोष्ठ प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर भोज कुमार शर्मा का कहना है कि बोर्ड की प्रयोगात्मक परीक्षाएं भी संपन्न नहीं हो सकी हैं। संक्रमण की ऐसी स्थिति में बोर्ड परीक्षा कराना या फिर उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कराना एक साथ संभव नहीं होगा। ऐसे में परीक्षा कराने से पहले इसके लिए संसाधन बढ़ाने होंगे और मूल्यांकन के लिए भी सुरक्षित टूल ईजाद करना होगा। तो अभी मतलब ये भी बात थोड़ी सी उठ रही है, ये भी इशू आ रहा है कि मूल्यांकन आपका नहीं हो पाएगा, तो इसके चलते हाई स्कूल का प्रमोट करने पर सरकार सोच सकती है, क्योंकि इसमें एक चीज़ और लिखी हुई है कि अभी वर्तमान में संक्रमण खत्म नहीं हुआ है और ग्रामीण क्षेत्रों तक हो गया है। अगर बोर्ड केंद्रों पर विद्यार्थियों की भारी संख्या है और उसमें परीक्षाएं करानी अगर गवर्नमेंट कराती है तो फिर से कोविड का विस्फोट हो जाएगा, तो ये बात है। तो अभी देखिए हम अलग अलग न्यूज़पेपर, अलग अलग न्यूज़ एजेंसीज के हिसाब से जो भी मिलता है आप तक खबर पहुंचाते हैं। यूपी बोर्ड से संबंधित खबरें हम आपको देते आए हैं और देते रहेंगे, तो स्टे ट्यून रहिए the university.